नमस्कार दोस्तों, Supply Chain Yukti में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Procurement की। फ्रेंड्स, इस टॉपिक से पहले हमने कुछ और भी इम्पोर्टेंट टॉपिक्स कवर किए हैं। आप चैनल पर जाकर उन वीडियोस को देख भी सकते हैं और हो सकता है ये आपके लिए हेल्पफुल हो। तो आइए शुरू करते हैं अपने टॉपिक Procurement के साथ। What is Procurement? ये मेरा Supply Chain का सबसे फेवरेट टॉपिक है। सेल्स का तकरीबन बिल्कुल अपोजिट। इससे पहले जो टॉपिक हमने कवर किया था sourcing, उसमें हम वेंडर को सर्च करते हैं, वेंडर किस किस लोकेशन में है वो लोकेशन सर्च करते हैं, किसी पर्टिकुलर क्वालिटी का प्रोडक्ट या सर्विस हमको कहाँ मिलेगी ये सर्च करते हैं। मगर Procurement उसके आगे का Process है। जब हमने लोकेशन फाइंड कर ली, प्रोडक्ट को समझ लिया है, वेंडर को खोज लिया है, फिर आता है Procurement. सरल भाषा में Procurement का मतलब समझें तो purchase करना, लेकिन एक सिस्टमेटिक वे में। परचेजिंग का Process बहुत ही सरल है Procurement की तुलना में। जैसे सड़क पर गाड़ी चलाना एक बात और सड़क पर कायदे से गाड़ी चलाना दूसरी बात, इन दोनों में से क्या सही है? ऑब्वियसली कायदे से गाड़ी चलाना। परचेजिंग को तकरीबन हर व्यक्ति कर ही लेगा, मगर आजकल Procurement फील्ड में लोगों को लाखों रुपए का ऑफर मिलता है। वो किस लिए? क्योंकि Procurement एक Process है, एक स्ट्रेटेजी है, एक प्लान है। मुझे तो कभी-कभी ये एक चेस खेलने जैसा लगता है, जहां आपकी एक एक मूव इंपॉर्टेंट है। आपकी सेल्स Team जो प्रोडक्ट या सर्विस बाहर सेल करने जाती है और वो उस प्रोडक्ट या सर्विस को सेल कर पाती है, उसमें आधी वर्किंग एक Procurement ऑफिसर की है। आमतौर पर हम लोग अपने घर के लिए जो परचेजिंग करते हैं वो एक सिंपल Process है, मगर सोचो आपको बल्क में परचेजिंग करनी है, क्योंकि जब आप किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए काम कर रहे हो तब आपको वही क्वांटिटी बल्क में चाहिए होगी। तब आप ऐसा तो नहीं कर सकते कि आप मार्केट में गए और प्रोडक्ट लिया, पैसे दिए और हो गया। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं। आप घर के लिए राशन लाते हो, सब्जी लाते हो, लेकिन आपकी क्वांटिटी बहुत ही लिमिटेड होती है। मगर जब आप वही काम एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए करते हो तब वही क्वांटिटी बल्क में होती है। घर में आपको किसी को जवाब नहीं देना अगर आप थोड़ा महंगा भी खरीद लाए, मगर जब वही प्रोडक्ट एक ऑर्गेनाइजेशन के लिए purchase करते हो तब हो सकता है कि आपको 10 लोगों को जवाब देना पड़े।
इसलिए आपको एक Process की ज़रूरत पड़ती है, एक स्ट्रेटेजी की ज़रूरत पड़ती है, एक प्लान चाहिए होता है। तो आइए समझते हैं Procurement के Types, Procurement और उसके कंपोनेंट्स के बारे में। Types of procurement. Direct procurement, वो प्रोडक्ट जो हम रीसेल के लिए प्रोक्योर करते हैं वो हुई हमारी डायरेक्ट Procurement. एग्जाम्पल के लिए एक होटल जो रॉ फूड वेजिटेबल्स प्रोक्योर करता है वो हुई उनकी डायरेक्ट Procurement, क्योंकि इसी रॉ फूड या इसी वेजिटेबल्स को बनाकर वो कस्टमर को सर्व करने वाले हैं, ये उनका डायरेक्ट रेवेन्यू का सोर्स है। दूसरी हुई हमारी इनडायरेक्ट Procurement. अब वही होटल जब कोई ऐसा प्रोडक्ट प्रोक्योर करता है जो उसको रीसेल नहीं करना, तो वो हुई उसकी इनडायरेक्ट Procurement, जैसे कंप्यूटर, स्टेशनरी, बिल्डिंग। फिर आती है हमारी गुड्स Procurement. कोई भी फिजिकल प्रोडक्ट जो हम अपनी आईज से देख सकते हैं, टच कर सकते हैं, वो हुई गुड्स Procurement. फिर सर्विस Procurement, वो Procurement जो हम देख नहीं सकते, जैसे logistics, building on rent, IT services, CA services, legal services etcetera. इस सबको हम सर्विस Procurement कह सकते हैं। तो आइए समझते हैं Procurement के Process के बारे में। Process, stages and components of procurement. Understanding demand and finalising quality and quantity of the product. इस पॉइंट से हमको क्या समझ आता है? सबसे पहले तो अपनी कंपनी की डिमांड को समझना। वेंडर से जो हमारी कन्वर्जेशन रहने वाली है, ये इस बात पर बहुत डिपेंड करता है कि हमारी डिमांड क्या है। दूसरा, प्रोडक्ट को फाइनल करना। हमारी जो रिक्वायरमेंट है उसको समझना और हमारी रिक्वायरमेंट को वेंडर को समझा पाना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर वेंडर हमारी डिमांड या प्रोडक्ट स्पेसिफिकेशंस नहीं समझ पाया, तब ये पूरा Process एक फेलियर साबित हो सकता है। Purchase रिक्विजिशन, सेकंड Process जो है वो है सभी वेंडर्स को अपनी purchase रिक्विजिशन सबमिट करना। मतलब हमारी purchase के लिए जो इच्छा है वो सभी वेंडर्स को लिखित रूप में देना। It contains product specification, quantity, delivery schedule and our terms of business and etcetera. Third point is obtaining quotation from vendors. जब हम अपनी purchase रिक्वेस्ट वेंडर को सबमिट करते हैं, उसके बाद बॉल अब वेंडर के कोर्ट में होती है।
वेंडर चाहे तो कोटेशन सबमिट करे या ना भी, ये उसकी मर्जी है। इस कोटेशन में वो अपने प्रोडक्ट की डिटेल, जो क्वांटिटी वो दे सकता है, प्राइस क्या होगा, delivery schedule, payment terms, delivery terms और बिजनेस टर्म्स, ये सभी टर्म्स मेंशन करता है। Fourth point is negotiation of price and terms. अब जब हम अपने सभी या कुछ वेंडर से कोटेशन रिसीव कर चुके हैं, तब आता है ये सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट, जहां यूज होती है आपकी स्किल्स, आपका एटीट्यूड, बिहेवियर, वेंडर से अपनी टर्म्स पर माल लेने की आपकी कैपेसिटी। क्योंकि वेंडर क्या है, वो अपनी कंपनी के लिए एक सेल्समैन है और आप अपनी कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से परचेजिंग ऑफिसर। वो चाहेगा आपको महंगे से महंगा प्रोडक्ट अपनी टर्म्स पर सेल करे, मगर आपका काम क्या है कि आपकी कंपनी का फ़ायदा किसमें है। वेंडर तो अपने फ़ायदे के लिए बात करेगा ही, मगर आपको अपनी ऑर्गेनाइजेशन के बेनिफिट को पहले रखना है। वो बात अलग है कि ट्रांजैक्शन तभी होगी जब दोनों तरफ से विन विन सिचुएशन होगी। कोई भी वेंडर लॉस में प्रोडक्ट आपको सेल नहीं करने वाला, ना ही आप अपने बजट से बाहर जाकर कोई भी प्रोडक्ट purchase कर सकते हो। शायद इसलिए ही आपने मल्टीपल वेंडर्स को purchase रिक्विजिशन सबमिट की थी, क्योंकि एक ही वेंडर से सब कुछ फाइनल हो जाए ये पॉसिबल नहीं है। आप 10 वेंडर को purchase रिक्विजिशन सबमिट करोगे, उसमें से हो सकता है 6 ही आपको अपनी कोटेशन सबमिट करें। उसमें से 4 की कोटेशन तो ऐसी होगी कि देखते ही समझ आ जाएगा कि इनको हमारे साथ बिजनेस नहीं करना। मतलब उनके रेट इतने हाई लेवल पर होंगे जहां आपकी नेगोशिएशन ही फेल हो जाए। मतलब 10 रुपए का प्रोडक्ट आपको 20 का बताएगा, आप कितना कम करवा लोगे? आप 20 का ज़्यादा से ज़्यादा 18 करवा लोगे, चलो 17 करवा लोगे, 12 तो पॉसिबल नहीं है। फिर उनकी टर्म्स ऐसी होंगी कि आप खुद पर्सनल लेवल पर सेटिस्फाई नहीं हो पाओगे, तो फिर अपनी ऑर्गेनाइजेशन को कन्विंस कैसे करोगे? तो अब बचे 3 वेंडर। आपकी सारी टर्म्स कोई वेंडर मान जाए ये पॉसिबल नहीं है। आपको मुंह मांगा प्राइस मिल जाए ये भी पॉसिबल नहीं है। सेम सिचुएशन वेंडर के एंड पर भी होती है, उसकी सारी टर्म्स हम मान लें ये पॉसिबल नहीं, वो जो भी प्राइस मांग रहा है वो हम एक्सेप्ट कर लें ये भी पॉसिबल नहीं। ऐसी सिचुएशन में एक मिड पॉइंट पर हमको वेंडर के साथ अग्री होना होता है और सेम सिचुएशन वेंडर के साथ भी होती है, उसको भी एक पॉइंट पर आकर एग्री होना होता है।
अगर उसको कुछ आउटपुट मिलता नज़र आ रहा है तो। हो सकता है अगर वो 30% मार्जिन लेकर चल रहा था मगर कस्टमर उसको 20% से ज़्यादा नहीं दे रहा है, तब भी 20% मार्जिन अगर नेट मार्जिन है तो भी क्या बुरा है। तो एक ना एक पॉइंट ऐसा आएगा ही जब वेंडर और कस्टमर को किसी एक पॉइंट पर आकर अग्री होना ही चाहिए, तभी बिजनेस या ट्रेड किया जा सकता है, वरना ऐसे बिजनेस का कोई फ्यूचर नहीं जहां सारा कॉम्प्रोमाइज एक ही पार्टी को करना पड़े। नेगोशिएशन के बाद वेंडर अपनी रिवाइज कोटेशन सबमिट कर सकते हैं फाइनल अप्रूवल के लिए। Next point is purchase order. एक बार जब प्राइस अग्री हो गया, टर्म्स एग्री हो गई, वेंडर फाइनल हो गया, नेक्स्ट स्टेप जो इसके बाद आता है वो है वेंडर को purchase ऑर्डर इशू करना। सरल भाषा में बोले तो वेंडर को अपने ऑर्डर की जानकारी लिखित रूप में देना। It contains the product name, product details, quantity, price and terms of transaction. Vendor इस पर अपनी रिसीविंग दे सकता है या चाहे तो परफॉर्मा इनवॉइस इशू कर सकता है। ऑर्गेनाइजेशन किसी भी Process को फॉलो कर सकती है। मेरा एक्सपीरियंस हर ऑर्गेनाइजेशन के लिए डिफरेंट रहा है। कुछ कंपनीज purchase ऑर्डर भी इशू नहीं करती और डायरेक्ट वेंडर से परफॉर्मा इनवॉइस मंगवा लेती हैं। कुछ जो purchase ऑर्डर इशू करती हैं वो वेंडर से पीओ पर एक्नॉलेजमेंट ले लेती हैं। Process ज़्यादा लेंथी या कॉम्प्लिकेटेड ना हो, इसके लिए Procurement ऑफिसर अपने हिसाब से Process को इम्प्लीमेंट या चेंज कर सकता है। कुछ कंपनीज purchase कॉन्ट्रैक्ट भी साइन करती हैं। ये एक तरह का एग्रीमेंट होता है वेंडर और कस्टमर के बीच। अगर ऐसा हुआ तो क्या होगा, अगर ऐसा ना हुआ तो क्या होगा। अपने को सेफ्टी साइड पर रखने के लिए हर कंपनी ऑर्गेनाइजेशन अपना अपना Process फॉलो करती हैं। गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन भी कुछ तरह के Process फॉलो करती हैं और ये process department to department different भी हो सकते हैं। मगर मोटिव तो बस अपने को सेफ रखना है, क्योंकि जब भी कॉन्ट्रैक्ट या एग्रीमेंट ब्रीच होता है तब इसी तरह का डॉक्यूमेंट आपको केस जितवा भी सकता है और हरवा भी सकता है। कई बार तो इसी तरह के कॉन्ट्रैक्ट या एग्रीमेंट आपकी नौकरी तक बचा जाते हैं। आपका डॉक्यूमेंटेशन जितना स्ट्रांग होगा उतना ही स्ट्रांग होगा आपका Procurement पाथ, जहां फेलियर के चांसेस भी कम रहेंगे। Our next point is coordination with vendor for delivery of goods और सर्विसेज। आपने purchase ऑर्डर इशू कर दिया, हो सकता है कोई रेट कॉन्ट्रैक्ट भी साइन किया हो, तो फिर कोई डिलीवरी शेड्यूल भी होगा। देखो, वेंडर के लिए उसके सभी कस्टमर प्रायोरिटी कस्टमर होंगे। कई बार डिमांड production से ज़्यादा हो जाती है, ऐसे में वेंडर कई बार उन कस्टमर्स का डिलीवरी शेड्यूल स्किप कर देते हैं जिनका फॉलोअप बहुत स्ट्रांग नहीं होता। कई कस्टमर की तो ऐसी आदत होती है उनके पास सफिशिएंट क्वांटिटी भी होगी तब भी वो इतनी अर्जेंसी क्रिएट कर देंगे कि वेंडर मजबूरन किसी दूसरे कस्टमर की डिलीवरी स्किप करके पहले उनकी डिलीवरी पर फोकस करता है। इसलिए ये ज़रूरी है कि आप ऑर्डर देने के बाद भी वेंडर के टच में रहें। अगर पॉसिबल हो सके तो आप वेंडर को विजिट भी करें। वर्चुअल या टेलीफोनिक कन्वर्जेशन से कहीं ज़्यादा असरदार होती है फेस टू फेस मीटिंग। कई वेंडर्स production कॉस्ट सेव करने के लिए कई बार क्वालिटी से कंप्रोमाइज़ करते हैं। ऐसे में आपकी वेंडर विजिट आपको ऐसे इंसिडेंट से सेव कर सकती है। पॉसिबल हो तो कभी-कभी आप एक सरप्राइज वेंडर विजिट भी कर सकते हैं। इससे आपका वेंडर गलती करने से पहले 10 बार सोचेगा। Next point is delivery of goods and services. ये वो मोमेंट है जिसके लिए आपने इतनी मेहनत की थी। अलग-अलग ऑर्गेनाइजेशन अलग-अलग Process को फॉलो करती हैं। कुछ ऑर्गेनाइजेशन डिलीवरी से पहले एक परफॉर्मा इनवॉइस डिमांड करती हैं। ये हेल्पफुल भी हो सकता है। अक्सर ये देखा जाता है कि वेंडर इनवॉइसिंग में कुछ ना कुछ गलती कर देते हैं और ई इनवॉइसिंग के इस ट्रेंड में फाइनल इनवॉइसिंग में चेंजेस करना बहुत जटिल हो जाता है। ऐसे में परफॉर्मा इनवॉइस मिस्टेक के चांसेस को रिड्यूस कर देती है। कस्टमर परफॉर्मा इनवॉइस में प्रोडक्ट, प्राइस, क्वांटिटी और बिजनेस टर्म्स जैसी डिटेल्स को वेरीफाई कर सकते हैं। ऐसे में आप अननेसेसरी क्रेडिट या डेबिट नोट जैसे अनवांटेड Process को अवॉइड कर लेते हैं। डिलीवरी हो जाने के बाद सबसे पहला काम जो होता है वो है डिलीवरी एंड फिजिकल इंस्पेक्शन। कभी-कभी ऐसा देखा गया है कि गलती से वेंडर गलत प्रोडक्ट डिस्पैच कर देते हैं, या फिर कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि product as per invoice and physical product में डिफरेंस हो सकता है। ऐसे में आपको प्रोडक्ट को इनवॉइस एंड पैकिंग लिस्ट से फिजिकल प्रोडक्ट को वेरीफाई करना जरूरी होता है। सम ऑफ द केसेस में ऐसा भी हो सकता है कि प्रोडक्ट ड्यूरिंग डिलीवरी डैमेज हो गया हो, इसलिए भी प्रोडक्ट की फिजिकल वेरिफिकेशन करना जरूरी हो जाता है। कुछ केसेस में प्रोडक्ट का टेक्निकल वेरिफिकेशन या लैब टेस्टिंग भी की जाती है। इसके अलावा ऐसे बहुत से केसेस हो सकते हैं जिनकी वजह से क्वालिटी एंड फिजिकल इंस्पेक्शन करना जरूरी हो जाता है। Next point is vendor payment and reconciliation. ये पॉइंट वो है जिसकी वजह से वेंडर ने इतने दिन इंतज़ार किया। हालांकि अगर पेमेंट टर्म्स एडवांस बेसिस पर हैं तो ये स्टेप डिलीवरी या उससे पहले भी हो सकता है, मगर बी टू बी ट्रांजैक्शन में ज़्यादातर पेमेंट डिलीवरी के बाद ही होती हैं। मगर फिर भी ऐसे बहुत से केसेस हैं जब पेमेंट का एक हिस्सा production स्टार्ट होने से पहले भी किया जा सकता है। ज़्यादातर फर्स्ट ट्रांजैक्शन के केस में कुछ परसेंटेज ऑफ पेमेंट अक्सर एडवांस ही होती है, या ऐसे केसेस में भी जहां प्रोडक्ट के production या अवेलेबिलिटी बहुत ही लिमिटेड होती है।
वहाँ कस्टमर अपनी बुकिंग एडवांस देकर भी करवा लेते हैं। कभी-कभी तो ये एडवांस पेमेंट 100% भी हो सकती है। डिमांड एंड सप्लाई के इस खेल में कभी वेंडर किंग होता है तो कभी कस्टमर। कुछ ऐसे भी केसेस होते हैं जहां वेंडर की मोनोपोली भी हो सकती है। ऐसे में वेंडर अक्सर अपने मनमाने कंडीशन पर ट्रेड करते हैं। कुछ केसेस में वेंडर के लिए कस्टमर ही फाइनल कस्टमर या एंड यूजर होता है। ऐसे में अक्सर 100% पेमेंट एडवांस ही होती है। इसके अलावा कुछ इंटरवल्स या एसओपी के चलते टाइम टू टाइम वेंडर का लेजर रिकंसाइल करते रहना होता है। बिजनेस टर्म्स और हेल्दी रिलेशन के लिए ये एक सबसे ज़रूरी फैक्टर होता है। साथ ही इससे आपकी अकाउंटिंग भी एक्यूरेट रहती है और गलती के चांसेस भी कम हो जाते हैं। Next and final point is record keeping. मेरे हिसाब से ये एक वो पॉइंट है जो आपको प्रेजेंट सिचुएशन में तो बेनिफिट देता ही है, मगर फ्यूचर में भी इसके बेनिफिट बड़े ही कमाल के होते हैं। फिजिकल डेटा डॉक्यूमेंट्स के फॉर्म में रखना इंपॉर्टेंट है। गवर्नमेंट भी 8 साल तक का पुराना डेटा और डॉक्यूमेंट्स कभी भी आपसे डिमांड कर सकती है। तो ये ना सिर्फ आपके लिए ज़रूरी है बल्कि ये कॉम्प्लायंस के पार्ट से भी एक मैंडेटरी रिक्वायरमेंट हो जाती है। इलेक्ट्रॉनिक डेटा तो आजकल जैसे वरदान है। हमने अपनी अर्लियर वीडियोस में भी डिस्कस किया है कि डेटा कितने मैजिकल रिजल्ट्स आपके लिए ला सकता है। जिस कंपनी के पास जितना डेटा होगा उसके सक्सेस होने के चांसेस उतने ही हो जाएंगे, बस उसको वो डेटा यूज करना आता हो। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का टॉपिक और कुछ ज़रूरी Components Procurement से रिलेटेड। कुछ छोटे-छोटे और भी स्टेप हो सकते हैं जो हमने कवर नहीं किए होंगे, वरना वीडियो और भी लेंथी हो जाता। कभी एक डिटेल्ड वीडियो में Procurement पर बात करेंगे। कमेंट्स में जाकर बताइएगा कि आपको हमारी नॉलेज कैसी लगी। आप ये भी बता सकते हैं कि आप कौन सा टॉपिक कवर करवाना चाहते हैं। तब तक धन्यवाद, शुक्रिया।